Good morning dear students, welcome art and craft activity, our today's activity is mastix art, for this activity material we need matchbox, scissor, rounder, scale, A4 size paper and favicol, let's start, first हम A4 size का जो paper लिया है उसके strips बनाएंगे strips 22 cm की बनाएंगे हो ऐसे हमारे 4 strips ready होगे, अभी हमें circle बनाना है, जो हमने A4 size का पेपर लिया था, उसके उपर circle बनाएंगे सरकल का radius हमें 5 cm लेना है और इसे कट करते हैं कर दो कि बनाएंगे होगे हैं कर दो हमें एक्ट बनाएंगे हैं सर्वादागे हैं झालो जो हमें बनाएंगे हैं अब इस स्ट्रिप्स की ऊपर फेवी कॉल लगाएंगे और मास्टिक्स स्टिक करते हैं फर्स्ट विडल में लगानी है देन उससे थोड़ा सा नीची दोनों साइड से दो स्टिक्स लगाएंगे अगें अगें नीचे से ऐसे हमें सेवेन स्टिक्स का पेटल शेप रेडी करते हैं करना है इसे 20 पेटल्स हमें रेडी करने हैं एसे एक स्ट्रीप के ऊपर हमें मैस्टिक्स पेस्ट करने हैं और जो ड्राय हुआ है फिर उसे कट करेंगे इसको ड्राय होने के बाद कट करना है इसे हमें सिक्स्टी पेटल्स रेडी करने हैं अब हम सरकल के ऊपर पेस्ट करेंगे जो हमने सरकल कट किया था उसके ऊपर पेस्ट करेंगे करेंगे झाल झाल एसे रेडी हुआ है अभी जो बीच में हमें स्पेस है वहां पे भी पिटल स्टीक करने हैं यहां तक मारा रेडी हुआ है फिर हम यह जो पेटल से उसको कट कर लेते हैं कट करके हो गए अभी इसे हमें अंदर स्टीक करना है लाइब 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 ऐसे हमारा सेकेंड लेयर कम्प्लिट हुआ और अंदर सिर्फ हमें फूर पेटल का लेयर करना है उसको सिर्फ थोड़ा सा यहां से कट कर लेंगे ऐसे कट करना है और अंदर के साइड में स्टिक करना है अंदर का पार्ट भी हमने स्टिक किया है अब यहां सेंटर में थोड़ा सा डायमंड लगाएंगे थोड़ा सा डेकोरेट करें यहां फिर हम इसके उपर पेपर फ्लार भी स्टिक कर सकते हैं is thanks for watching